आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Tech Suvidha यूट्यूब चैनल पे, जहां पे हम बातें करते हैं पीसी गेमिंग और उसके हार्डवेयर से रिलेटेड चीज़ों के बारे में। तो आज की वीडियो होगी asus स्पेशल। अब asus स्पेशल इसीलिए क्योंकि asus ने हमें मार्च 26 को अपने लॉन्च इवेंट में बुलाया था, जहां पे कि उन्होंने अपने कुछ प्रोडक्ट्स दिखाए, अपने बारे में थोड़ा बताया, मतलब कि asus क्या फ्यूचर में करने वाला है। बहुत सारे अनरिलीज प्रोडक्ट्स भी थे जो कि ग्लोबली लॉन्च नहीं हुए थे, और कुछ ऐसे भी प्रोडक्ट्स थे जो कि मतलब ग्लोबली लॉन्च हो चुके थे पर इंडिया में इस वक्त अवेलेबल नहीं थे। तो ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट्स थे और सभी के बारे में हमें जानने का मौका मिला। वैसे तो इवेंट था छोटा, लेकिन यार मुझे पर्सनली बहुत कुछ सीखने को मिला। तो अब इस लॉन्च इवेंट में क्या-क्या चीज़ें लॉन्च हुई और क्या-क्या खास था, अब उसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले asus ने लॉन्च कर दिया हुआ एक ऐसा ग्राफिक्स कार्ड जो कि पेन ड्राइव जैसा दिखता है और पेन ड्राइव जैसा ही काम करता है, लेकिन इसके अंदर आपको टाइटन RTX की शक्ति मिल जाएगी। मतलब कि टाइटन RTX जितना पावरफुल ग्राफिक्स कार्ड का मजा आपको एक पेन ड्राइव के फॉर्म फैक्टर में मिलेगा और सिर्फ 5 वाट कंज्यूम करता है। मजेदार बात यह है कि आपके पीसी को USB 5.0 सपोर्ट करना चाहिए और आप इसे डायरेक्टली प्लग एंड प्ले कर सकते हैं। और हाँ, मैं सीरियस बिल्कुल भी नहीं हूँ, ये मजाक था। खैर मजाक को छोड़ो, रियल चीजों के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले तो आप जब asus का नाम सुनते तो आपके दिमाग में क्या ख्याल आता है? जाहिर सी बात है, एक ऐसी इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी जो कि सालों सालों से इलेक्ट्रॉनिक्स बनाते आई है, खास करके वो पीसी सेंट्रिक चीजें ज्यादा बनाती है, चाहे वो हार्डवेयर की फील्ड में हो या फिर सॉफ्टवेयर। अब उसी चीज को अगर हम सब कैटेगरी में लेकर आते हैं जो कि स्पेशली गेमर्स के लिए है, मतलब कि रॉग, तो आपके दिमाग में क्या ख्याल आता है? अब यार मुझे ये बताने की जरूरत तो है नहीं कि रॉग है क्या। आपको प्रॉब्ली ऑलरेडी मालूम होगा कि ROG ultimate gaming experience provide करता है, चाहे वो माउस हो, ग्राफिक्स कार्ड हो, मदरबोर्ड हो या फिर मतलब पीसी का कोई भी कंपोनेंट हो। अगर आपको बेस्ट ऑफ द बेस्ट चाहिए, परफॉर्मेंस, लुक्स, बिल्ड क्वालिटी, तो आप रॉग की तरफ जाएंगे। अब जाहिर सी बात है, अगर आपको best of the best performance चाहिए तो आपको बहुत ज्यादा उसकी प्राइस भी पे करना पड़ेगा। लेकिन asus के पास इसका भी सोल्यूशन है और वो है टफ सीरीज के मदरबोर्ड्स, हार्डवेयर और पेरिफेरल्स। यानी कि asus ने बजट हो या फिर हाई एंड दोनों को कवर करके रखा हुआ है इस वक्त। तो अब प्रोडक्ट लॉन्चेस की बात करते हैं। तो सबसे पहले asus ने एक राउटर दिखाया जो कि काफी महंगा लग रहा था, आई थिंक उसका नाम रैप्चर समथिंग था। तो ये राउटर काफी हाई एंड है और बहुत सारे ब्रांड सपोर्ट करता है। अब ऑब्वियसली बात है, मेरा चैनल क्योंकि गेमिंग से रिलेटेड है तो कोई ज्यादा राउटर में इंटरेस्टेड होगा नहीं, तो हम इसे स्किप करते हैं और नेक्स्ट प्रोडक्ट की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट प्रोडक्ट है एक मिनी फॉर्म फैक्टर का पीसी जिसके अंदर i3 था। ये 10,000 का स्टार्ट हो रहा था और ऐसा बताया जा रहा था कि ये जो मिनी पीसी अराउंड 4K तक के डिस्प्ले को मतलब पावर अप कर सकता है। और इसी का एक बड़ा भाई भी था जो कि i5 पावर्ड था और वो अराउंड दो 4K डिस्प्ले तक को पावर कर सकता है। तो अब बढ़ते हैं रियल गेमिंग प्रोडक्ट्स के ऊपर। लेकिन उससे पहले आपको क्या मालूम था कि हमारे साथ में alt trigger भी थे, यानी कि साहिल भाई। तो यस, वो भी हमारे साथ थे और हमने खूब सारी मस्तियां भी की।
और asus ने लेफ्ट के वॉल पे बहुत ही सारे पुराने, बहुत सारे मतलब जितने भी मदरबोर्ड थे सबकी लाइनअप लगाई हुई थी, साथ में बहुत सारे पुराने ग्राफिक्स कार्ड भी थे। तो काफी नॉस्टैल्जिक सी फीलिंग आ रही थी यार, मतलब कि जिन कार्ड को आप कभी या फिर जिन मदरबोर्ड्स को आप हाथों से छू के देख नहीं पाए, आप उन्हें एक साथ में मतलब देखो तो वो अलग ही फीलिंग रहती है। अब हालांकि वहां पे तो asus ने बहुत सारे प्रोडक्ट्स को डिस्प्ले के लिए रखा हुआ था, जैसे कि asus का रीजन हो गया जो कि 360 मिलीमीटर का AIO कूलर है, asus ROG Delta भी था जो कि उनका खुद का हेडसेट है RGB वाला, जैसे कि आप देख सकते हो काफी कूल दिख रहा है और क्वाइट कंफर्टेबल भी था, ऊपर से साउंड क्वालिटी एकदम खतरनाक थी। asus ने अपना अनअनाउंस्ड थॉर पावर सप्लाई भी रखा हुआ था जो कि 850 वॉट्स का था। हालांकि अब तो लॉन्च हो चुका है, बहुत सारे रिव्यूज भी आ चुके हैं, लेकिन जब उस वक्त मार्च 26 को ये इवेंट था उस वक्त ये ग्लोबली अवेलेबल नहीं था। तो थॉर का भी asus ने मतलब एक कूल कॉन्सेप्ट निकाला हुआ है कि आपका जो पावर सप्लाई वो कितने लोड पे चल रहा है, मतलब कि कितने वॉटेज आपके पीसी को दे रहा है, वो पूरा दिखाएगा एक स्क्रीन के ऊपर। तो ये फीचर जो मुझे काफी कूल लगा और आरजीबी ऑब्वियस सी बातें रहेगा क्योंकि रॉक का नाम है इसके अंदर। लेकिन पूरे इवेंट में जो दो मेरे सबसे फेवरेट प्रोडक्ट्स थे वो थे asus का रॉक वाला वो मॉनिटर, आई थिंक उसका जो मॉडल था वो था PG27UQ, जो कि एक 4K मॉनिटर है और 144 हर्ट्ज तक जा सकता है, जो कि यार काफी क्लियर और क्रिस्प एकदम मजेदार, मतलब क्या क्वालिटी था उसके अंदर। आप एक बार उसके अंदर गेमिंग करके देखो, आपको काफी मजा आ जाएगा। अब प्राइस पे तो मैं कमेंट नहीं करना चाहूंगा क्योंकि जब ये 4K मॉनिटर है, ऊपर से 144 हर्ट्ज का है और रॉक का नाम है, तो प्रॉब्ली ये सस्ता तो होगा नहीं। एक और चीज थी जो मुझे काफी पसंद आई और वो थी asus का माउस, जो कि ग्लैडियस 2 था और वायरलेस वाला वर्जन था, मतलब कि जो रिसेंटली हाल ही में लॉन्च हुआ था। और ये माउस यार परफेक्टली मेरे पाम में फिट हो जा रहा था। और सबसे मजेदार बात इस माउस की यही थी कि ये वायरलेस माउस होते हुए भी इसके अंदर बिल्कुल भी लेटेंसी नहीं थी, मतलब कि आप जैसे लेफ्ट राइट ऊपर नीचे कर रहे हो तुरंत आपको उसका रिस्पॉन्स स्क्रीन में दिखता था, थोड़ा भी इनपुट लैग नहीं था। तो ये काफी कूल फीचर था क्योंकि यार देखो अगर आप गेमर हो तो आपको मालूम होगा कि वायरलेस चीजें जितनी भी होती हैं वो गेमर्स की एनिमीज होती है, क्योंकि उनके अंदर इनपुट लैग होता है, लेटेंसी होता है। लेकिन वहीं पे जो वायर्ड माउसेस होते हैं उनके अंदर ऐसा नहीं होता है। पर ये एक ऐसा माउस था जिसके अंदर की मुझे मतलब लेटेंसी देखने को नहीं मिला। अब थी तो और भी बहुत सारी चीजें, लेकिन लिमिटेड टाइम था इसलिए मैं ज्यादा डेप्थ में मतलब इन सभी प्रोडक्ट्स के जा नहीं पाया और ना ही ज्यादा मैं शॉर्ट्स ले पाया। बट और भी asus के प्रोडक्ट्स थे जो कि डिस्प्ले करने के लिए रखे गए थे, जैसे कि उनके बहुत सारे मैकेनिकल कीबोर्ड थे और फिर बाद में उनका खुद का एक माउस पैड था जो कि आपके जो माउस वायरलेस माउस को वो चार्ज कर सकता था अगर आप उसके ऊपर मतलब रख के खेलते हो तो। और asus का RTX 2080 Ti भी था, 1660 Ti भी था, पर मतलब ये सब केसेस के अंदर थी तो मैं हैंड्स ऑन मतलब उनको देख नहीं पाया, या फिर आप ऐसे बोलो कि क्लोज पैनल से ही देख के बात खत्म हो गया। और ज्यादा टाइम हमारे हैंड्स में था नहीं, वरना उसे हैंड्स में लेके बराबर अपनी जो भी ख्वाहिशें थी उसे भी पूरा करते, बट वही टाइम की पाबंदी थी बस, और क्या। तो ओवरऑल इस लॉन्च इवेंट की वजह से मुझे काफी कुछ देखने को मिला और काफी कुछ सीखने को भी मिला, काफी एक अच्छा एक्सपीरियंस था। और ज्यादा कुछ कहने को है नहीं, तो आज के वीडियो को यहीं पे समाप्त कर देते हैं। अब मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।